दोस्तों, जैसे डिजिटल युग में हर व्यक्ति सबसे अच्छा करियर ऑप्शन चाहता है और हर व्यक्ति कंप्यूटर और business की फ़ील्ड में महारत हासिल करना चाहता है या फिर टेक्नोलॉजी में एक्सपर्ट बनना चाहता है। अगर आप अपनी लाइफ में सक्सेस पाना चाहते हैं तो आपको BBA course करना चाहिए। BBA course एक ऐसा कोर्स है जिसमें किसी business को चलाने के लिए उसके ऑपरेशन, मैनेजमेंट और उससे रिलेटेड फ़ील्ड के हर पहलू के बारे में बताया जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि BBA course क्या है, इसे कैसे करें, इसमें कौन कौन से कोर्स है और भी बहुत कुछ। उसके लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसे ही करियर ऑप्शन आपको पता चलते रहे। तो चलिए अब अपने वीडियो के टॉपिक पर आ जाती है। BBA का पूरा नाम होता है बैचलर ऑफ business administration. ये एक ग्रेजुएशन बैचलर degree course है जिसे आप 12th के बाद कर सकते हैं। इस कोर्स को करने के बाद यदि आप खुद का भी business ओपन करना चाहते हैं तो उसमें भी काफ़ी हेल्प मिलती है। BBA का कोर्स करने में तीन साल का टाइम लगता है, जिसमें आपके छः सेमेस्टर होती है। तो चलिए अब BBA में आप कौन कौन से कोर्स कर सकते हैं वो भी जान लेते हैं। तो आप BBA in business administration में कर सकते हैं, BBA in finance, international business, computer application, hotel management, tourism, media management, information system, global business, advertising, human resources, marketing, celebrity management, brand management, event management, accounting, retail, supply chain, banking, IT. तो इनमें से किसी भी फ़ील्ड में आप BBA कर सकते हैं। अब इस कोर्स को करने के लिए अच्छे कॉलेज कौन सी है वो भी जान लेते हैं। तो वो है Delhi university, Symbiosis international university Pune, Madras Christian college Chennai, Banaras Hindu university, Chandigarh university, IIM Ahmedabad, IIM Bangalore, IIM Kolkata, IIM Lucknow. अब बात करते हैं इसके जॉब प्रोफाइल की, तो आप एचआर मैनेजमेंट बन सकते हैं, marketing management, marketing organisations, educational institute, internship, multinational companies, financial organisation, exports company, supply chain management, tourism management और बैंक्स में भी आप जॉब कर सकते हैं। अब बात करते हैं सैलरी की। अगर आप फ्रेशर्स हैं तो आपकी स्टार्टिंग सैलरी तेरह से बीस हज़ार रुपये तो होगी। इसके बाद जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस होगा आपकी सैलरी इंक्रीज हो जाएगी। आप चाहें तो BBA करने के बाद एमबीए कोर्स भी कर सकती हैं। इसे करने के बाद आप इस सेक्टर में मास्टरी हासिल कर लेंगे, जिससे आप किसी भी कंपनी में एक लीडरशिप की पोजीशन पर आसानी से पहुँच सकते हैं। सबसे ज़रूरी बात यह है कि इस फील्ड में करियर बनाने के लिए आपके अंदर स्किल और एबिलिटी का होना भी बहुत ज़रूरी है। आपकी कम्युनिकेशन स्किल स्ट्रांग होनी चाहिए, साथ ही आपकी इंग्लिश पर भी अच्छी पकड़ होनी चाहिए। इसके अलावा आपके अंदर खुद की क्रिएटिविटी होनी चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल आपके अंदर होनी चाहिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर इस वीडियो को लेकर कोई डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, चाहें तो एफबी और इंस्टा पर भी बता सकते हैं। पेज की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। And finally thanks for watching.